Gandhi Jayanti के अवसर पर आज तक वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर India Today group health Giri awards कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस मेगा कार्यक्रम में देश भर के कोरोना वॉरियर्स को सम्मानित किया गया। कार्यक्रम के एक सत्र में aiims के डायरेक्टर डॉक्टर गुलेरिया ने coronavirus और वैक्सीन से जुड़े सभी सवालों के जवाब दिए। डॉक्टर गुलेरिया से पूछा गया कि आखिर ये कैसे पता चलेगा कि कोई वैक्सीन सुरक्षित है, क्योंकि वैक्सीन का लॉन्ग टर्म ट्रायल नहीं किया जा रहा है। डॉक्टर गुलेरिया ने कहा, हम जब भी कोई वैक्सीन बनाते हैं तो उसका एनिमल ट्रायल करते हैं और उसका लंबे समय तक फॉलोअप करते हैं, लेकिन समय बचाने के लिए coronavirus vaccine के दूसरे और तीसरे चरण का ट्रायल एक साथ किया जा रहा है। इसमें यह सारी चीजें देखी जाती है कि वैक्सीन का लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट क्या हो सकता है। वैक्सीन आने के बाद जिन लोगों को यह दी जाएगी उनकी भी क्लोज मॉनिटरिंग की जाएगी, कहीं उन पर कोई साइड इफेक्ट तो नहीं हो रहा। डॉक्टर गुलेरिया ने कहा कि वैक्सीन देने की प्रक्रिया में कई बातों का ध्यान रखा जाएगा, जैसे कि अगर किसी को पहले से कोई बीमारी है तो वैक्सीन लगाने के बाद उन पर इसका कैसा असर होगा, बुजुर्गों को इस वैक्सीन से कितनी इम्यूनिटी मिलेगी और उनके लिए वैक्सीन कितनी सुरक्षित है, इन सभी डेटा को इकट्ठा करने की कोशिश की जाएगी। उन्होंने कहा कि इन सभी चीजों पर भी स्पष्टता जरूरी है। इस खबर के बारे में अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही कोरोना वैक्सीन से जुड़ी हर खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले।